SIDDHI HINDI VIDYALAYA की ऑनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है। इसके अंतर्गत हम कक्षा नाइन्थ विषय सामाजिक विज्ञान के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे थे। इसके अगले वीडियो के अंदर हमने पाठ नंबर सात के प्रश्न उत्तरों की जानकारी प्राप्त की और उसके उत्तर किस प्रकार से लिखना है उसको भी तुम लोगों को उसके अंदर बताया था, ठीक है। आशा रखता हूँ उसके अंदर सबको समझ में आया होगा और सबने अपनी कॉपी के अंदर उसे लिख भी लिया होगा। अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और इस कक्षा का अंतिम पाठ, पाठ नंबर बीस, आपदा और प्रबंधन, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आपदा और प्रबंधन के बारे में तुम लोगों को पता ही है, बराबर। आठवीं कक्षा के अंदर तुम लोग पढ़ के आ चुके हो आपदाओं के बारे में। उसके अंदर कई आपदा देखी थी, जैसे कि भूकंप है, ज्वालामुखी है, चक्रवात है, बाढ़ है, सुनामी है, दावानल है, ये सब आपदा है, ठीक है। इसमें से आपदाओं के बारे में यहाँ पर उन सब के अंदर हम विशेष जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आइए पाठ की शुरुआत करते हैं। आपदा और प्रबंधन। आपदा प्राकृतिक हो या मानव सर्जित, आकस्मिक हो या मंद, पृथ्वी के भूगर्भ में से हो या वातावरण में उत्पन्न हुई हो, वह पृथ्वी पर व्यापक रूप से अनुभव की जाती है, साथ ही विनाश करती है। आपदा कैसी भी हो, प्राकृतिक हो या मानव सर्जित हो, ठीक है, प्रकृति के द्वारा निर्मित हुई हो या मानव के द्वारा। अभी जो समय काल चल रहा है वो आपत्ति काल ही चल रहा है ना, आपदा ही चल रही है ना, कोरोना की आपदा चल रही है। अब उसके लिए किस कौन जवाबदार है? तो मानव सर्जित आपदा ही कहलाता है ये कोरोना। कोई कुदरती नहीं है और ना ही तो कोई प्राकृतिक है। हम लोगों ने जो प्रकृति का जितना नुकसान पहुंचाया है, ठीक है, और उसका फल आज लोग हम लोग भुगत रहे हैं, ठीक है। इसमें कोई भगवान की कुछ वो नहीं है। हम लोगों ने जैसा कर्म किया था वैसा आज हमें फल भुगतना पड़ रहा है। तो ये मानव सर्जित आपदा का पूरा विश्व भी सामना कर रहा है। तो ऐसी आपदाएँ कई प्रकार की होती है, प्राकृतिक और मानव सर्जित। ये थोड़े प्रमाण में या ज़्यादा प्रमाण के अंदर पृथ्वी पर विनाश करती है, जैसे कि कई सारे लोग मारे जा रहे हैं, कई दवाइयाँ है किसी को लागू नहीं हो रही है, हो रही है, ऐसा बहुत कुछ अभी चल रहा है। तो ये भूगर्भ में से भी उत्पन्न हो सकती है अब, या फिर वातावरण से भी आ सकती है। अभी जो आई है वो मानव सर्जित है, जो वातावरण में फैली हुई है, अनुभव की जाती सकती है और साथ ही विनाश भी करती है। कई लोग, लाखों लोग मारे गए हैं। कुछ घटनाओं के उदाहरण देखें तो स्पष्ट होता है कि जनधन का व्यापक पैमाने पर नुकसान करती है। और कुछ घटनाओं को देखें, ठीक है, भविष्य की, अरे सॉरी, भूतकाल की या वर्तमान समय की घटनाओं को देखो तो देख सकते हो कि इससे जनधन का, जनधन यानी कि लोगों को भारी नुकसान पहुंचता है। जनधन यानी लोग काफ़ी मात्रा में मर जाते हैं।
कुछ घटनाएँ पूर्व नियोजित और निश्चित विध्वंसकारी होती है। कुछ घटनाएँ पूर्व नियोजित होती है और निश्चित विध्वंसकारी होती है, जिसका कि भाई कुछ घटना ऐसी है जैसे कि इंसान बनाता है तो पूर्व निर्धारित होती है और निश्चित की गई होगी कि भाई मुझे ये करना है। जैसे कि द्वितीय विश्व युद्ध में जापान के दो नगरों हिरोशिमा और नागासाकी पर संयुक्त राज्य अमेरिका की सेना द्वारा परमाणु बम का हमला। ये क्या थी? पूर्व नियोजित और निश्चित थी, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो जापान बहुत उछल रहा था, उसने पहले अमेरिका की वो सैनिकों पर हमला किया, जिससे गुस्से में आकर अमेरिका ने क्या किया कि उनके ऊपर परमाणु बम फेंके उसके दो नगर हिरोशिमा और नागासाकी, ठीक है, जिससे आज भी वहाँ पर हिरोशिमा और नागासाकी के अंदर पैदा होने वाले लोग विकलांग पैदा हो रहे हैं। तो ये परमाणु बम का विध्वंसकारी परिणाम आज भी लोग वहाँ के भुगत रहे हैं। जबकि कुछ घटनाएँ मानवीय भूल या लापरवाही का भी परिणाम हो सकती हैं। कुछ घटनाएँ मानवीय भूल या लापरवाही का भी परिणाम हो सकती है। जैसे कि हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में भोपाल भोपाल के अंदर गैस कांड हुआ था। गैस, कोई जहरीला गैस हो, अगर वो रिलीज होना शुरू हो जाए तो उससे भी क्या होता है, लाखों लोग मारे जाते हैं। ऐसी एक घटना है रूस की चर्नोबिल परमाणु दुर्घटना, बराबर। रूस के अंदर जो चर्नोबिल नाम की जो परमाणु रिएक्टर भट्टी चलती थी उसमें भी बास ब्लास्ट हुआ था। तो ये ऐसी घटना है जो मानव निर्मित है या मानवीयों की भूल या लापरवाही के द्वारा घटी गई है। आपदाओं के प्रकार। हम आपदाओं के खतरों से परिचित हैं। बचाव राहत कार्यों की विरचना विवरचना करने के लिए अनेक कारणों तथा उत्तरदायी संयोगों को जानना होगा, ठीक है। हम आपदाओं के बारे में भली भांति परिचित है। 2006 के अंदर सूरत के अंदर आई हुई बाढ़ के बारे में जानकारी प्राप्त है। उसके पश्चात 2015 के अंदर तुम लोगों ने देखा हरिद्वार के अंदर जो बाढ़ आई केदारनाथ के अंदर, उसमें भी लाखों लोग मारे। तो ऐसी कई सारी आपदाएँ हैं जिसके बारे में हम लोग जानते हैं या देखी है, ऐसा है। बचाव कार्य में भी पूरी तैयारी के संदर्भ में भी ये बातें जाननी खूब ज़रूरी है। अब उन आपदाओं के बारे में हम जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम उनकी कैसे बचा जाए, अगर ऐसी आपदा है उस समय पे हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, उसके बारे में अब हम इस पाठ के अंदर चर्चा करेंगे। आपदा प्रबंधन विशेषज्ञों ने आपदाओं के दो प्रकार किए हैं। आपदा प्रबंधक के जो विशेषज्ञ हैं उन्होंने आपदाओं के कितने प्रकार किए? दो प्रकार। पहली है प्राकृतिक आपदाएं और दूसरी है मानव सर्जित आपदाएं। कितनी है? पहली प्राकृतिक आपदाएं और दूसरी मानव सर्जित आपदाएं है। तो इन सभी आपदाओं के बारे में अब हम विशेष रूप से जानकारी प्राप्त करेंगे कि भाई प्राकृतिक आपदाओं के अंदर किसका समावेश होता है, मानव सर्जित आपदाओं के अंदर किसका समावेश होता है, ठीक है, और उन आपदाओं का हमारे ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, उसके आने से हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये सब अब हम विस्तृत रूप से जानकारी इसके अगले वीडियो के अंदर प्राप्त करेंगे। आशा रखता हूँ इस वीडियो के अंदर सबको समझ में आया होगा। वीडियो को सुनने के लिए थैंक यू.